देखिए गाइज, यदि आप bihar d.el.ed entrance exam 2024 ki taiyari कर रहे हैं तो ये वीडियो गाइज आप सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में गाइज हम आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाले हैं और आप लोग जितने भी कमेंट करते हैं उनका रिप्लाई भी आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो इस वीडियो को गाइज आप लोग एंड तक देखिएगा। देखिए गाइज, आप लोग ये पूछ रहे थे कि सर bihar d.el.ed के entrance exam में 2024 में हमें 120 में से कितने नंबर लाने होंगे, और आपका क्वेश्चन ये भी था कि सर अगर हम मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लेकर आ जाते हैं जो बीएसईबी के द्वारा निर्धारित किया गया है, जनरल के लिए 35% और रिजर्व कैटेगरी के लिए जो है 30% जो निर्धारित किया गया है, अगर हम उतना ले आते हैं तो क्या ऐसे में हमारा गवर्नमेंट डाइट कॉलेज में एडमिशन होगा या क्या हमारा प्राइवेट कॉलेज में हो पाएगा? तो देखो गाइस, गवर्नमेंट डाइट कॉलेज में एडमिशन के लिए तो आपको पता है कैटेगरी वाइज जो गवर्नमेंट डाइट कॉलेज का कट ऑफ जाता है उसी के अंतर्गत आपको नंबर लाने होंगे। लेकिन प्राइवेट कॉलेज में अगर आप एडमिशन चाहते हो तो क्वालिफाइंग मार्क्स अगर आप लेकर आते हो तो चांस है, ठीक ना, मैं 100% नहीं कह सकता। इसके पीछे का रीजन क्या है दोस्तों, देखिए 2024 में बिहार से बहुत ज्यादा स्टूडेंट डीएलएड करेंगे। पहला रीजन तो आपको पता है दोस्तों, हर जगह से जो है बीएड वालों को प्राइमरी से बाहर किया जा रहा है, ठीक ना, 1 से 5 से। तो ऐसे में बहु-, और आपको पता है कि वैकेंसी जो है प्राइमरी की ज़्यादा आती है as compare to upper classes की अगर हम बात करें तो। तो ऐसे में ज़्यादातर स्टूडेंट जो बीएड करने के बारे में सोच रहे थे वो भी अब डीएलएड में आ जाएंगे, तो कंपटीशन बढ़ेगा, पहला रीजन। दूसरा रीजन ये है दोस्तों कि पिछले साल अगर देखा जाए तो पिछले साल प्राइवेट कॉलेज की जो सीटें हैं ना ये खाली रह जाती थी, क्योंकि फीस लगभग 1,20,000 है बिहार में प्राइवेट कॉलेज की। तो ऐसे में गाइस अब आपको पता है कि कंपटीशन बढ़ेगा और ज़्यादातर अब बिहार में जो है वैकेंसी भी हर साल आएगी। अब आप लोग कह रहे होंगे कि सर आप कैसे कह सकते हो कि बिहार में वैकेंसी टीचर की हर साल आएगी। तो देखो गाइस, देखो गाइस बीपीएससी के जो चेयरमैन हैं, जो हेड है, उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने ये कहा है दोस्तों कि अब जो है ना बिहार में हर साल टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम हर साल होगा। मतलब कि बिहार में primary, upper primary, TGT, PGT हर क्लासेस की जो वैकेंसी है ना ये हर साल आएगी। अब ऐसा क्यों कह रहे हैं बीपीएससी चेयरमैन? इनका कहने का मतलब ये है कि जितनी भी वैकेंसी रहेगी, जितनी भी खाली होगी वैकेंसी है ना, हम जो है हर साल एग्जाम कंडक्ट करवाएंगे। क्योंकि अब जो है इसमें सिलेक्शन के लिए, जो बिहार में टीचर के सिलेक्शन के लिए एग्जाम होगा, तो एग्जाम कंडक्ट करवाने में कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। बीपीएससी के लिए तो खेल ही है, क्योंकि वो हर साल एग्जाम अब करवा ही रही है। इस, इस साल दो बार हो गए, जून में 1,70,000 वैकेंसी आया था प्राइमरी का, उसके बाद नवंबर में दोस्तों ए, 9,500 वैकेंसी आया है, उसके बाद अपर क्लासेस का लगभग 69,000 वैकेंसी आया है। तो उनका कहने का मतलब ये है कि ऐसे स्टूडेंट जो परेशान हैं कि सर अभी हम, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट ये कह रहे थे ना, जैसे सीटेट का एग्जाम है दोस्तों जनवरी फरवरी में, आपको पता है, ठीक ना, और ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट जो सीटेट अपेयरिंग थे, बीएड अपेयरिंग थे, तो वो मांग कर रहे थे कि हमें मौका दिया जाए नवंबर वाली वैकेंसी में। तो वो ये कह रहे थे कि आप परेशान मत होइए, आप जो है एग्जाम की तैयारी में लगे रहिए, हर साल वैकेंसी आएगी, बस जिनका तैयारी अच्छा होगा उनका जो है सिलेक्शन 100% होगा, ठीक है ना।
ठीक ना दोस्तों, अब ऐसा नहीं है कि बिहार में जब पाँच साल बाद चुनाव आएगा तभी जो है वैकेंसी आएगी, अब ऐसा नहीं है, ठीक ना। जो तैयारी करेगा उनका सिलेक्शन होगा। तो पहला रीजन। दूसरा रीजन तो मैंने आपको बता दिया क्यों, क्योंकि वैकेंसी हर साल आएगी तो बहुत सारे स्टूडेंट प्राइवेट से भी करेंगे। तो आप ये मानकर चलिए दोस्तों कि अगर आप मिनिमम क्वालिफाइंग नंबर भी लाते हैं तब भी कम चांस आपके प्राइवेट में होने के, ज़्यादा से ज़्यादा आपको नंबर लाने होंगे। तो कितना लाना होगा प्राइवेट एंड गवर्नमेंट कॉलेज के लिए, मैं कैटेगरी वाइज आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और देखिए एज लिमिट के बारे में बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि मैक्सिमम एज लिमिट नहीं है, लेकिन है दोस्तों। बीपीएससी टीचर के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा कैटेगरी वाइज, ठीक है ना। मैक्सिमम एज लिमिट भी है और मिनिमम तो आपको पता ही है 2001 जनवरी 2024 तक आपका 17 साल से कम नहीं होना चाहिए, मिनिमम 17 साल होना चाहिए। 17 साल से ज़्यादा है तो फिर कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। और देखिए आप लोग पूछ रहे थे ना कि सर bihar d.el.ed का फॉर्म भरते टाइम हमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए होगा, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए। और अगर आपके पास रिजर्व कैटेगरी का सर्टिफिकेट है, ई डब्ल्यू एस या E B C, O B C, N C L, तो ये आपका जो है ना रिन्यू होना चाहिए। अभी आपके पास टाइम है दोस्तों एक महीने का, ठीक है ना, तो आप लोग अभी रिन्यू करवा लीजिएगा। बाकी इसे आप पढ़ लीजिएगा, ये मैं आपको बाद में समझाऊंगा। पहले हम बात कर लेते हैं कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स कितना निर्धारित किया गया पास होने के लिए, ठीक है, bihar d.el.ed के entrance exam में। तो देखो गाइस, ऐसे स्टूडेंट क्या कहा गया, d.el.ed संयुक्त प्रवेश परीक्षा में उत्तीर्ण हेतु न्यूनतम अर्हता अंक अनारक्षित, मतलब कि जो अनरिजर्व जनरल कैटेगरी से है उनको दोस्तों 35% लाना होगा। तो देखिए निकाल लेते हैं हम 120 का 35%, एक सौ गुण, एक सौ बीस गुने में 35 बटे में 100। अब इसको देखिए 0 से 0 कैंसिल हो गया, पाँच दूनी दस, पाँच सते पैंतीस, ठीक ना, दो एकम दो, दो छिक बारह, छः सते बयालीस, बयालीस नंबर तो दोस्तों जनरल कैटेगरी को लाना होगा पास होने के लिए। खाली ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, आप क्वालिफाई कर जाओगे, ठीक ना। और जो रिजर्व कैटेगरी से है अनारक्षित, मतलब इसमें E W S, O B C, N C L, E B C, S C, S T सब आ जाएंगे, B C one, B C two, तो तीस परसेंट मतलब कि बारह या छत्तीस, आपको छत्तीस नंबर लाना होगा पास होने के लिए। लेकिन देखिए नेक्स्ट ईयर कॉम्पिटिशन बढ़ेगा, ठीक है ना। तो ऐसे में दोस्तों आप ये मानकर चलिए कि जो रिजर्व कैटेगरी से जिनको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स 36 बोला गया है, वो कम से कम दोस्तों 50 लाए अगर आप प्राइवेट में चाहते हो तो एडमिशन। कितना भी ज़्यादा आप वीक हो, मतलब अच्छे से तैयारी आपका नहीं हो पा रहा है तो ध्यान में रखें, ठीक है ना। चलिए अब हम बात करते हैं दोस्तों बिहार में टीचर बनने के लिए मिनिमम और मैक्सिमम एज लिमिट क्या निर्धारित किया गया है बिहार बोर्ड के द्वारा, बिहार बीपीएससी के द्वारा। तो देखो गाइस, ये जो वैकेंसी आया था जून में 1,70,000, उसी के अकॉर्डिंग कहा बताया गया है, ठीक है ना। तो इससे आप समझ सकते हैं कि bihar d.el.ed कौन स्टूडेंट कर सकता है जिनका मैक्सिमम एज लिमिट है। देखो गाइस यहाँ पर क्या कहा गया है, सभी पदों पर नियुक्त है, नियुक्ति हेतु न्यूनतम एवं अधिकतम उम्र सीमा के लिए कट ऑफ तिथि, ये 2023 का है ना, इसे आप छोड़ दीजिए, पहले यहाँ समझिए। प्राथमिक विद्यालय के अध्यापक के लिए कट ऑफ तिथि एक एक ये से भी आप छोड़ दीजिए। न्यूनतम आपका जो है ना 18 साल होना चाहिए प्राइमरी के लिए। उसके बाद उच्च माध्यमिक, कहने का मतलब ये है कि 6 से 8, 9 से 10, उसके बाद 11 से 12 के लिए 21 वर्ष होना चाहिए, ठीक है। और अधिकतम आयु अनारक्षित, जो अनरिजर्व, जो जनरल कैटेगरी से है, तो ऐसे स्टूडेंट जो जनरल कैटेगरी से हैं और अगर वो बिहार में टीचर बनना चाहते हैं, चाहे वो 6 से 8 के लिए बनना चाहते हैं, 9 से 10 या 1 से 5 के लिए, तो उनका जो मैक्सिमम एज है दोस्तों ये 37 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा है तो वो फॉर्म नहीं भर पाएंगे, ठीक ना। तो देख लीजिए आप लोग। तो अगर आप बिहार से डीएलएड करने वाले हो, अगर आप जनरल कैटेगरी से हो, तो ऐसे में गाइस अगर आपके 34 या 35 हो रहे हैं तो मैं कहता हूं आप देखो, आप डिसाइड कर लीजिए, खुद से थोड़ा विचार विमर्श कर लीजिए कि आपको करना चाहिए या नहीं। लेकिन अगर आप चाहते हो तो फिर आप किसी रिजर्व ईबीसी, ओबीसी सर्टिफिकेट बनवा लो। चलिए अब हम बात करते हैं दोस्तों बिहार डीएलएड के गवर्नमेंट डाइट कॉलेज में एडमिशन के लिए 120 में से आपको कितने नंबर लाने होंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट ईयर 2024 की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप ये मानकर चलो दोस्तों बिहार डीएलएड का फॉर्म जो है 2024 में काफी ज्यादा भरा जाएगा, तो ऐसे में कंपटीशन भी काफी ज्यादा होगा दोस्तों, और मोस्टली स्टूडेंट प्राइवेट कॉलेज से भी करेंगे इस कोर्स को, क्योंकि वैकेंसी आएगी। एक लाख बीस हजार दोस्तों जो जिनके पास है वो तो कर सकते हैं, लेकिन जो पुअर बैकग्राउंड फैमिलीज आते हैं वो नहीं कर पाएंगे, तो फिर उनके पास एक लास्ट ऑप्शन होता है प्राइवेट गवर्नमेंट डाइट कॉलेज। लेकिन कुछ स्टूडेंट जिनका कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज जो है ना काफ़ी दूर पड़ता है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट में एक कॉलेज होते हैं दोस्तों, 50 से 40 किलोमीटर कौन इतना रेगुलर जा पाएगा, तो ऐसे में कुछ स्टूडेंट जो है ना प्राइवेट कॉलेज से भी कर लेते हैं। इसका बेनिफिट ये होता है कि मतलब कि अगर आप हफ्ते में 2-3 दिन भी जाते हो, 1-2 दिन भी जाते हो तो भी हो जाता है, ठीक ना। इतना मतलब अटेंडेंस का कोई वहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आता है, प्राइवेट कॉलेज में हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर आपको पता है फीस 1,20,000 है, तो उनको जो है वो थोड़ा समझते हैं, ठीक है ना। तो मैं आपको एक्सपेक्टेड बता देता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर अगर आप इतना लाते हो तो आप सेफ रहोगे। 120 में से अगर आप जनरल कैटेगरी से हो 90 लाते हो तो गवर्नमेंट डाइट कॉलेज में एडमिशन होने के 100% चांस है, ठीक है ना। प्राइवेट के भी मैं आपको बताऊंगा। E W S, E W S के लिए दोस्तों कम से कम आपको 85 लाना होगा। जनरल वाले ई डब्ल्यू एस के सर्टिफिकेट बना सकते हैं। और देखो भाई जो स्टूडेंट जनरल से हैं वो E B C, O B C, N C L का सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं, तो बेनिफिट आपका होगा। और यहीं पर ही नहीं, आपको B P S C primary teacher में भी एज में रिलैक्सेशन मिलेगा, साथ में आपको कट ऑफ भी कम जाता है तो वहां पर भी फायदा होगा, ठीक ना। ईबीसी की अगर हम बात करें तो ईबीसी जो है ना ओबीसी से ज़्यादा मतलब एक्सट्रीमली में आ जाता है, तो इनको काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन मिलता है ओबीसी के मुकाबले। और इनका जो कट ऑफ है ये ओबीसी से कम जाता है। अगर हम ओबीसी की बात करें तो ओबीसी का जो कट ऑफ है ये लगभग 80 जाएगा, तो ईबीसी का जो कट ऑफ है ये 75 जाएगा। इस तरीके से होता है। एससी की अगर हम बात करें तो 75 या 70, ईबीसी और एसटी में थोड़ा सा डिफरेंट होता है, तो आप ये मान लीजिए कि 73 के आसपास जाएगा। एसटी की बात करें तो ये लगभग दोस्तों 68 के आसपास जाएगा।
ये मिनिमम आपका सेफ स्कोर है गवर्नमेंट डाइट कॉलेज में एडमिशन के लिए। तो कम से कम आप अब खुद डिसाइड करो, एनालाइज करो कि मैं कौन से सब्जेक्ट में कितने नंबर ला सकता हूँ। आप जो जनरल जनरल कैटेगरी से स्टूडेंट जो बिलोंग करते हैं तो वो नब्बे नंबर कैसे ला सकते हैं। आप एनालाइज करो कि मैथ में मैं इतना ला सकता हूँ, हिंदी में इतना ला सकता हूँ, इंग्लिश में इतना ला सकता हूँ, ये सब्जेक्ट मेरा वीक है तो अभी से इसका तैयारी करूँ। और अभी से आपके पास चार महीने का टाइम है। तो देखो गाइस, जो स्टूडेंट जो है ना ओवर कॉन्फिडेंस आप लोग मत होना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो पूरे महीने जो है लगे रहेंगे चार महीने तैयारी में अच्छे से, तो ऐसे में दोस्तों उनका तैयारी काफ़ी अच्छा होगा। और जो स्टूडेंट सोचेंगे कि चार महीने हैं चलो इतना पढ़ लेते हैं हो जाएगा, तो कट ऑफ हाई जाएगा तो फिर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। एक एक नंबर का यहाँ पर खेल होगा, तो समझिए आप लोग। अब अगर हम प्राइवेट कॉलेज की बात करें दोस्तों, तो देखो प्राइवेट कॉलेज के लिए जनरल के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो निर्धारित किया गया है जनरल के लिए जो है लगभग बयालीस है ना, कैलकुलेट किया था, और थर्टी सिक्स जो है रिजर्व कैटेगरी के लिए। तो आप देखो सीटें तो प्राइवेट में भी फुल होने वाली है नेक्स्ट ईयर, तो ऐसे में दोस्तों आप ये मानकर चलो प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन चाहते हो तो कम से कम आप फिफ्टी जरूर लाना, ठीक है ना, फिफ्टी जरूर लाना, इतना क्वालिफाइंग मार्क्स पे मुश्किल है प्राइवेट कॉलेज मिलना, ठीक है ना। ये देख लीजिए दोस्तों 2023 में ये कट ऑफ गया था गवर्नमेंट डाइट कॉलेज का। देखिए आर्ट्स एंड कॉमर्स वालों का क्या कट ऑफ गया था फर्स्ट लिस्ट में। अब देखिए कुछ स्टूडेंट ऐसे थे जिनका बासठ पर भी हुआ था, कुछ स्टूडेंट का छियासठ पर हुआ था, तो कैसे, तो यहाँ पर कैटेगरी का खेल हो जाता है। छियासठ और पैंसठ पर जनरल वालों का हुआ था फर्स्ट लिस्ट में, आर्ट्स एंड कॉमर्स से जो स्टूडेंट इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ किए थे उनका, और जो स्टूडेंट जनरल से थे उनका तो 65 और 66 पर हुआ था, लेकिन जो ओबीसी ईबीसी से जिनका 65 पर हुआ था, किसी का 63 पर हुआ था, तो किसी का 62 पर हुआ था। तो इस तरीके से कट ऑफ जाता है।